हेलो फ्रेंड्स माज़ना हर्शल कोरें मी आज इने एक वीडियो अप्लोड करना रहे चेज़ो नमाए वाय डूवी फॉलिल मंज़े आपन आजरी कापड़ तो खूप सोपा लेशन आए खूप सोपा चाप्टर आए तुम्हाल आओ गडवाट लासल पर तुम्ही एक दावाचन गया अनि हाँ वीडियो पा आने लाइक लाइक एंड सब्सक्राइब करा प्लीज आने अपले अमर जोनी बेल आइकोन ल प्लीज इंस्टाल करा वाइड वीडियो अपलोड के लिए अपन आजरी कापड़ तो अब मैं हिंदी में बोलूंगा हम विमार क्यों मिलते हैं पॉर एक्जांपल जब हम पॉलूटेड वाटर पीते हैं पॉलूटेड फूड खाते हैं तब हम इल पड़ जाते हैं तो डिसीज और हेल्ट में क्या डिफरेंट्स है हेल्ट मतलब हमारी नौर्मल फंक्शनिंग लाइफ हम फीट थे एंपॉशनल मेंटल सोशल अन फिजिकल एंपॉशनल मतलब हम अपने एमोशन्स कंट्रोल कर सकते हैं एपॉर प्रेंड्स के साथ या कुछ बाहर के समाज में हमारा रिस्पेक के चाहिए अच्छा होना चाहिए वह भी हेल्ट पर डिपेंड होता है और फिजिकल मतलब हम कितने ताकतवरे फिट है थोड़ा फैटी भी नहीं और ब्रिटल बोनी भी नहीं हम फिट है और कौन सा मेंटल मतलब हमारी इंटेलिजन्स आईक्यू लेबल कितनी हम कितने इंटेलिजन्स है यह सब इसे हेल्थ होते हैं और डिस इज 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 मतलब कंफर्ट मिंस कंफर्ट इस कंफर्ट हमारे नॉर्मल फॉंक्शनिंग में अगर अन कंफर्टेबलिटी चुलू है मितलब हो जा is acute disease मतलब उच्छोटे समय प्यागते कामन कोल्ड कामन कोल्ड और क्रोनिक डिसीज मतलब भूट लंबा समय फोर एलफ एलफ एल्फ एटिस मतलब वो वाम स्थी होते और कामन कोल्ड मॉस्कितोस नहीं मॉस्कितोस नहीं सौरी एर बॉन डिसीज है और अगरोिनिटि आइबलेटी टुट मतलब हुए कल डिसीज और ल एकिन सोते वह संसरेशन करके हुए आपको समझ में नहीं आया ऊक्रों थो भी लाइक करना समझ में आया तो भी लाइक करना सबस्क्राइब करना ne VO मना रहत्त तो भाइज जरू इंस्टाल करना उससे भी समय नहीं तो बेदन तो आप जरू इंस्टाल करना सो बाई हमारे गन इस्ट तुरती चल रहा है आपके से चलो प्लीज लाइक करना प्लीज